फ्रेंड्स, आप सभी को हैप्पी होली। और होली पर कांजी वड़ा ना बने ऐसा कुछ हो सकता है क्या? इसके बिना होली अधूरी सी लगती है और साथ ही ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और आसान तरीके से बनते हैं और ये हमारी गट हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा हेल्थी होते हैं और डाइजेस्टिव सिस्टम को और स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। इस मौसम में ये ज़रूर खाने चाहिए। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। तो कांजी वड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे थोड़ा सा जीरा और दो चम्मच लेंगे और ब्लैक वाली राई है वो ले सकते हैं, पीली है तो वो भी ले सकते हैं। इसका एक फ़ाइन पाउडर नहीं बनाना, मतलब कोर्सली पाउडर बना लेना है। फिर लेंगे हम कांच का कोई भी बर्तन और फिर करना क्या, उसमें डालना है गर्म पानी एक कप। मतलब ज़्यादा उबलता हुआ पानी नहीं है बट गर्म पानी है और नॉर्मल वाटर है आधा कप। तो इक्वल इक्वल क्वांटिटी में आपको दोनों पानी ले लेने हैं। फिर हमने जो यहाँ पर पाउडर बनाया था वो ऐड कर देना है। फिर थोड़ी सी ऐड करनी है हींग और थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा यहाँ पर रेड चिल्ली पाउडर है, थोड़ा सा सॉल्ट है, थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट, वो सब ऐड कर लीजिए। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और साथ ही ये फर्मेंट जल्दी हो जाए इसके लिए हमें करना है यहाँ पर थोड़ी सी चीनी ऐड। तो चीनी को अच्छे से मिला लेंगे और इसे हल्का सा ढक्कन लगाकर दो तीन दिन के लिए साइड में रख लेंगे ताकि ये फर्मेंट हो जाए और हमारी कांजी रेडी हो जाए। तो दो दिन बाद हम इसे चेक करेंगे। तीसरे दिन यहाँ पर हमारी जो कांजी है वो रेडी है। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ छिलके वाली मूंग दाल भीगी हुई। इसे मैंने चार घंटे पहले भिगो लिया था और फिर जिसके छिलके हैं वो रिमूव कर लिए हैं धोकर और इसे ग्राइंडर के जार में डाल देंगे। थोड़ी सी हरी मिर्च, थोड़ी सी जिंजर डाल देंगे और बिना पानी के इसे पीसना है, बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है, अदरवाइज़ बड़े बनाना मुश्किल हो जाएगा। तो फिर हमने यहाँ पर इसे दरदरा सा पीस लिया है, ज़्यादा महीन नहीं किया है। थोड़ा सा मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ दो चम्मच के करीब बेसन, थोड़ी सी हींग, थोड़ा सा यहाँ पर कूटा हुआ धनिया है, आग का धनिया, थोड़ी सी रेड चिली पाउडर है और थोड़ा सा सॉल्ट ऐड किया है। सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको ये बैटर थोड़ा पतला लगता है तो आप इसमें और बेसन ऐड कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये जो बैटर है ना, आपको ज़्यादा पतला नहीं करना, अगर लिक्विड ही ज़्यादा हो गया तो फिर वड़े बनाने में प्रॉब्लम आ सकती है। तो हम यहाँ पर एक कढ़ाई में तेल ले लेंगे और तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। मीडियम हॉट रखना है तेल को। और फिर हम यहाँ पर लेंगे गीला किया हुआ रुमाल, कोई भी हैंकी ले लीजिए, गीली कर लीजिए, कॉटन की होनी चाहिए। और एक कटोरी ले लेंगे और इस तरह से इसे बांध लेंगे ताकि ऊपर से टाइट हो जाए। और फिर ऊपर हम पानी लगा लेंगे और तेल हमारा ऑलमोस्ट गर्म हो चुका है, वड़े फ्राई करने लायक है। तो ये जो वड़े का बैटर है वो हम यहाँ पर इस तरह से रखेंगे और थोड़ा शेप दे देंगे पतला सा और फिर इस तरह से हाथ में लेकर धीरे से तेल में छोड़ देंगे।
तो सारे जो वड़े हैं ना, वो इसी तरह से बना, बनाने हैं और बहुत इजीली बन जाते हैं। कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, बहुत आसान है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आपने अगर एक बार एक कांजी वड़े बना ली तो आप हर बार फेस्टिवल पे यही बनाना पसंद करेंगे। तो सारे जो कांजी वड़े हम इसी तरह से, ये देखिए, बहुत इजीली निकल जाता है। आपको पहले रुमाल पर पानी लगाना है, फिर वड़े का शेप देना है तो बहुत इजीली निकल जाते हैं। और हाथों पर भी पानी लगा कर रखिए ताकि आपके बैटर हाथों में चिपके ना। और फिर सारे हमने कांजी वड़े जो है इस तरह से तेल में छोड़ दिए हैं और ये बहुत अच्छे फ्राई होकर रेडी हो गए। ये देखिए ऑलमोस्ट फ्राई हैं, बट थोड़े से और फ्राई कर लेंगे। और जैसे ही ये अच्छे गोल्डन ब्राउन हो जाते हैं, इन्हें निकाल लेंगे। अच्छे से तेल झटक लेना है, ज़्यादा तेल इसमें नहीं लेना है। ये जो वड़े हैं ना, आप इस शेप में बना सकते हैं। नॉर्मल वड़े का शेप होता है ना, पकोड़े जैसा, वैसा भी बना सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। बट जो ट्रेडिशनल तरीका है rajsthani kanji vada बनाने का, वो यही है। इसको फ्लैट शेप दिया जाता है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बहुत ही अच्छे भी लगते हैं। वड़े हमारे रेडी है और कांजी भी हमारी तीन दिन बाद रेडी है। ये देखिए अच्छे से फर्मेट हो गई है, इसमें खट्टी खुशबू आने लगी है और एकदम खट्टा पानी पानी हो गया है। कांजी हमारी फर्मेट है। कुछ लोगों को लग सकता है कि इसमें तो स्मेल आ रही है, ऐसा कुछ नहीं है। ये बहुत अच्छा ड्रिंक है, बहुत अच्छा एपेटाइज़र है और आपकी गट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। तो सारे जो कांजी वड़े हमने बनाए थे वो इसमें हम रख लेंगे, इसमें डिप कर लेंगे। आधे मैंने इसमें डिप किए हैं और आधे मैंने वो जो कांच वाली बॉटल थी उसमें ही डिप किया और एक घंटे के लिए हमें इसे रेस्ट देना है ताकि जो वड़े हैं वो पानी अच्छे से पी ले, अच्छा खट्टापन आ जाए उसमें और रस पूरा कांजी का वड़ों में आ जाए। तो एक घंटे बाद हम इसे चेक करेंगे। एक घंटे के लिए इसे ढककर लगाकर रख लेते हैं साइड में। तब तक आपको थोड़ा रेस्ट करना और वड़े को भी रेस्ट दीजिए। तो एक घंटे बाद हम चेक करते हैं, हमारे जो वड़े हैं उन्होंने अच्छे से ये जो कांजी है वो पी ली है और मैंने थोड़ा सा पुदीना भी ऐड कर लिया था, एकदम ठंडा ठंडा लगता है और बहुत अच्छी खुशबू भी आती है। तो आप थोड़े से पुदीने के पत्ते इस तरह से काट कर ऐड कर दीजिए। और हमारे कांजी वड़े जो है वो सर्व करने के लिए रेडी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगे हैं और बहुत स्पंजी भी हो गए, बहुत सॉफ्ट भी हो गए और बहुत ज़्यादा टेस्टी है। ये देखिए थोड़ा सा ऊपर से पुदीने के पत्ते लगा लीजिए और आपके कांजी वड़ा बनकर रेडी है। इस होली पर ये वड़े ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि ये recipe आपको कैसी लगी है, क्योंकि मुझे तो बहुत अच्छी लगी। मेरे घर में कुछ लोगों को पसंद आई है, कुछ को नहीं आई है, वो अलग बात है क्योंकि हमने कभी टेस्ट नहीं की है, ये रीज़न है। बट मेरे को तो बहुत पसंद आई, मैंने फ़र्स्ट टाइम बनाई है और बहुत अच्छा है हमारे डाइजेशन के लिए। तो कांजी वड़ा इंजॉय कीजिए। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग recipe के लिए, तब तक के बाय।